नमस्कार, स्वागत है आप लोग का ATN LIVE पे। तो आज हमारी टीम अ, उसरी खुर्द पंचायत में आए हैं जो हसनपुरा प्रखंड में पड़ता है और आज हमारे साथ मौजूद हैं कलीम मुखिया जी और इनके पत्नी इस बार जीत चुकी हैं। इस बार अ, मुखिया पद में उनको मिला है पाँच सौ छाछठ वोट मिला है। पाँच सौ छाछठ वोट से वो जीती हुई हैं और उनके मुखिया पति कलीम खान हमारे साथ मौजूद हैं और देख सकते हैं कि इनके पीछे कई इनके पंचायत के समर्थक भी हैं। तो आइए हम इनसे बात करेंगे क्योंकि चुनाव से पहले इन्होंने कुछ वादे किए थे, कुछ दावे किए थे, उन सारी चीज़ों पे भी हम बात करेंगे। और इस बार जीत चुके हैं पाँच साल में, अब क्या कुछ विकास का काम करेंगे वो तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। तो आइए हम सीधे तौर पे इनसे बात करते हैं और अ, इनको बधाई देते हैं। सबसे पहले स्वागत है आपका।
आपके भी ATN चैनल को बहुत बहुत स्वागत है। आपने मेरे चुनाव के दौरान भी मेरा इंटरव्यू लिया था और आज भी आए हैं, इसके लिए मैं आपको दिल से शुक्र, आपका शुक्रगुजार हूँ।
आप विजयी हो चुके हैं, आपको धन अ, बधाई हो उसके लिए।
आपको भी मेरी पंचायत के सारी जनता को, जिन्होंने वोट दिया, जिन्होंने नहीं दिया, सबके मुखिया हैं और सब लोग हम बधाई के पात्र हैं जिन्होंने हमको आज इस मुकाम तक पहुंचाया।
चलिए, अ, जात पात से ऊपर उठ के आपने इस बार अपना जनता में लोगों से मिले, बात किए, इसी का नतीजा है कि आज आपको जनता ने चुनकर सदन में भेजने का काम किया है। आपने जीतने, आपने पंचायत से चुनाव से पहले कई वादे भी किए थे कि पंचायत में जीतने के बाद एम्बुलेंस लाएंगे, अस्पताल बनाएंगे, इन सारी चीज़ों पर कैसे काम कीजिएगा?
मैंने जितना भी वादा किया है मैं हर पहलू पे काम करूंगा। जितना भी फंड होगा हर एक एक काम करने की कोशिश करूंगा। जितने भी वादे किए हैं उसको मैं अपने तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ूंगा कि उसको पूरा नहीं करूं, हर वादे को पूरा करने की कोशिश करूंगा।
जी जी, अ, देखा जाए तो एम्बुलेंस की ज़्यादा ज़रूरी है पंचायत में, क्योंकि एम्बुलेंस नहीं रहने की वजह से कई लोग जो हैं रास्ते में डेथ तक हो जाती है, कई दिक्कतें परेशानियां भी आती है। तो इसको कब तक मान लिया जाए कि एम्बुलेंस पंचायत में कब तक आ सकता है?
अब इसका एक्यूरेट टाइम तो नहीं बताएंगे, लेकिन मेरी कोशिश रहेगी कि जितना जल्द हो पहले मैं एम्बुलेंस का यहाँ व्यवस्था करूँ, ताकि मेरी जो भी जनता है, जो कोई बीमारी होता है तो सिवान जाने में असमर्थ है, उसको मैं एम्बुलेंस यहाँ लाऊं जो हर जनता के काम आवे।
जी। जी। चलिए, आ, बीते पाँच सालों का बात कर लेते हैं कि बीते पाँच सालों में काम जो आप नहीं हुआ है और जो हुआ है वो सब आपको पता होगा। अगर आप अब इस बार जीत चुके हैं, कैसे अपने पंचायत में विकास का काम कीजिए, क्या कुछ कमी बेसी है जो, जो दिख रहा है कि कौन सा काम कहाँ नहीं हुआ है उसको कराया जा सकता है?
देखिए, हमारे यहाँ बहुत कुछ काम नहीं हुआ, सिर्फ लूटने का काम हुआ है।
जी।
मेरा 2001 से 5 तक मैं मुखिया रहा, उसमें कहीं भी ईंट नहीं दिखाई देता था मेरा, लेकिन जहाँ तक उस टाइम फंड भी कम था, बहुत कम पैसा आता था, लेकिन उसी में मैंने जो जहाँ तक हुआ हर गांव में काम कराने की कोशिश की, नाला से लेके पुल पुलिया तक बनाया।
जी। हम्म।
उसी नाला, वही नाला आज तक चल रहा है।
जी।
और उसी विकास के नाम पे यही हुआ है कि उस नाले को सिर्फ दो ईंटा निकाल के उस पर दो ईंटा फिर लगा दिया गया, उस पर सिलाब से ढक ढक दिया गया ताकि उसको पता नहीं चले किसी को।
जी। जी।
लेकिन उसको मैं फिर उसका जांच कराऊंगा, जांच कराऊंगा।
जी।
अगर पॉसिबल हुआ तो विधानसभा में अगर जहां भी गड़बड़ी पाई गई तो आपके माननीय विधायक हरिशंकर यादव से बोल के असेंबली क्वेश्चन कराऊंगा, उसको जांच कराऊंगा।
जी। हम्म। अच्छा, आपके पंचायत में देखा जा रहा है कि नली गली का स्थिति बहुत जर्जर है, तो क्या माना जाए कि इस सारी चीज़ों पे आप कैसे काम कीजिएगा?
बिल्कुल, हर जगह जहाँ भी नली गली में नहीं हुआ है, जहाँ भी बाकी है उसको मैं अब सर्वे करूँगा।
जी।
चूँकि चुनाव में था, कहीं मैं हर जगह देख नहीं पाया था, लेकिन अब जहाँ भी हमको शिकायत मिलेगी, जहाँ भी लोगों का कोई दिक्कत होगा, सबसे पहले मैं वहाँ जाऊँगा और लोगों को जो भी दिक्कत होगी उसको पूरा करूँगा।
हम्म।
जहाँ नाली नहीं है वहाँ नाली बनवाऊँगा, जहाँ रोड नहीं है वहाँ रोड बनाने की कोशिश करूँगा।
कई लोगों का आरोप था कि आपके पंचायत में इधर उसरी खुर्द में उस तरफ के कोई सड़क है जो उसका मामला बहुत ज़्यादा गंभीर दिख रहा है, क्योंकि वहाँ पे सड़क सही से निकला नहीं है, वहाँ पे शायद उधर कब्रिस्तान भी है, उधर लोग जाते हैं मिट्टी देने के लिए और साथ में उधर जाने में लोगों को दिक्कत होता है क्योंकि चारों तरफ पानी लगा हुआ है। लोगों का आरोप है ऐसा कि उस सड़क का अभी तक निर्माण नहीं हो पाया। आप जीते हैं, क्या आप उसको कराने के लिए सक्षम होंगे इस बार?
देखिए, वो काम हो गया है, लेकिन बिल्कुल अधूरा है।
जी।
चूँकि आज के डेट में भी कहीं भी सोलिंग हो, होता है तो दो नंबर से ईंटा से आप करा सकते हैं, लेकिन झावा एक आता है जो माने उस पर आप चल नहीं सकते हैं।
हम्म। हम्म।
एक आदमी का इंतकाल हुआ तो मैं मिट्टी देने गया तो देखा कि पूरा झावा से सोलिंग हो रहा है। मैंने उसको पूछा, मुखिया वहाँ नहीं थे, मैंने पूछा कि किस कौन काम करा रहा है, तो लोग बोले कि सब लोग वहाँ से फरार हो गए, कोई नहीं बोला कि कौन काम करा है।
हम्म।
उसका भतीजा मुखिया का भतीजा थे, हम बोले कौन काम करा रहा है, जैसे काम होता है, काम तुम लोग ठीक से कराओ नहीं तो बंद करो। तो वहीं से उन लोगों ने काम छोड़ दिया जो आज तक पड़ा हुआ है, कंप्लीट नहीं हुआ है।
जी।
उसका भी मैं जेई से बात किया, जो वहाँ उसमें जूनियर इंजीनियर है, उनसे भी मैंने कहा कि आप लोग सिर्फ घर पे बैठ के पैसा लेते हैं, कमीशन आप लोग को चाहिए, आप लोग स्पॉट पर कभी नहीं आते हैं।
हम्म।
मैंने देखा है दस साल से मैं देख रहा हूँ, जो भी काम हुआ है मेरे पंचायत की जनता बता देगी कि जेई सिर्फ अपने घर पे बैठ के कमीशन लेना जानते हैं, और कोई स्पॉट पर नहीं आता है। जो मैंने टेंडर दिया है उसमें काम सही से हुआ कि नहीं, कंप्लीट भी हुआ कि नहीं हुआ, वो लोगों ने आज तक स्पॉट पे आके नहीं देखा।
अच्छे, सीएम नीतीश कुमार का एक सपना वाला योजना जो है जल नल योजना, क्या आपके पंचायत में धरातल पे उतरा है? अगर नहीं उतरा है तो इस पे कैसे ये होगा? सरकार ने तो कई वादे किए हैं कि जो मुखिया, जो लोग इसमें घोटाला किए हैं, वार्ड हो गए या मुखिया हो गए, जो भी घोटाला किया है उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। क्या आप इसके लिए मांग कीजिएगा सरकार से कि जो घोटाला किए हैं उसको जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए?
ये तो सबसे पहले योजना एकदम फेलियर योजना है।
जी।
जो नीतीश कुमार जी का ये योजना है जल नल वाला, ये तो बिल्कुल फेलियर योजना है।
जी जी। जी।
कहीं भी कंप्लीट सिर्फ मेरा एक, मेरे यहाँ एक छः वार्ड है, उसमें पानी आज तक मिलता है और कहीं पानी नहीं मिलता है। सोलह वार्ड मेरे यहाँ था, लेकिन कहीं भी कहीं भी आज पानी नहीं आ रहा है।
हम्म। जी।
एक एक यहाँ तो मेरे यहाँ बगल में है चूँकि, तो हम थोड़ा सा उनको टाइट रखते हैं कि भाई पानी आपको देना होगा, तो इसलिए ये आज तक कामयाब है।
हम्म हम्म। जी।
और मैंने चुनाव के दौरान पूरा भ्रमण किया है, कहीं भी हमको नहीं लगता है कि पानी आ रहा है।
तो इस पे कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल होनी चाहिए, इस पर कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म।
इसमें बीडीओ साहब को अपने से जांच करके सब पे कार्रवाई करनी चाहिए। कौन कौन सा ठेकेदार पैसा लेके भाग गया।
हम्म।
बहुत वार्ड सदस्य का कहना है कि मैंने ठेकेदार को पैसा दिया, आप ठेकेदार पैसा लेके भागे।
हम्म।
इसकी जांच होनी चाहिए और सबको गिरफ्तार, इसमें जो भी दोषी है उसको गिरफ्तार करके जेल भेजना चाहिए।
जी, जांच होनी चाहिए। चलिए, प्रधानमंत्री आवास योजना जो है लोगों को यहाँ पे धरातल पे मिला है कि नहीं? जो आवास योजना घर बनाने के लिए गरीबों को मिलना चाहिए, आपके पंचायत में कई जाति के लोग हैं, नीचे तबके के लोग हैं, क्या उनको मिला है?
उसमें भी राजनीति हुआ है, वो तो सिर्फ दलालों का दलालों का चीज़ है, उसमें सिर्फ दलाली हुआ है।
जी।
लोगों को पूरा पैसा नहीं मिला, बीस हज़ार तीस हज़ार तक उसमें दलाली गांव के लोग हों चाहे ब्लॉक के लोग हों, सब लोगों ने उसमें दलाली किया है।
हम्म।
अब कहीं कंप्लीट भी किसी का बना है तो दो ताला, दो दो इंदिरा आवास एक आदमी को मिला है, तीन तीन मिला है, लेकिन गरीब आदमी को जिसको जो हकदार है उसको आज तक इंदिरा आवास नहीं मिला है। जो हम अब जिनको मिलना चाहिए उसको हम दिलवाने की कोशिश करेंगे इस पाँच सालों में।
अच्छा, जल जीवन हरियाली के तहत पेड़ पौधा लगवाना था, कुआं खुदवाना था, पोखरा खुदवाना था, क्या आपके पंचायत में ये सब काम हुआ है?
कुछ नहीं, हमारे यहाँ कुछ नहीं हुआ है।
जी।
आप खुद से देख सकते हैं कहाँ पेड़ लगा है, कहाँ कुआं खुदाया है, कुछ हुआ ही नहीं है।
हम्म।
इसमें लूट हुआ है, सिर्फ लूट हुआ है।
लूट खसोट हुआ है। तो अब तो आप एक इस बार जीत चुके हैं, आपकी पत्नी इस बार जीत चुकी हैं, दो चार दिनों में आपको लेटर भी मिल जाएगा। तो क्या आप जो विकास का काम है उसको धरातल पर उतारने कैसे कीजिएगा, कैसे धरातल पर उतारिएगा उसको?
मैंने पहले ही वादा कर कर चुका हूँ कि जो भी काम होगा सुचारू ढंग से होगा, कहीं लूट खसोट की जगह नहीं मिलेगी किसी को भी, चाहे दलाल हो या ब्लॉक के लोग हों, कहीं मेरी पंचायत में उनकी एंट्री, दलालों की एंट्री नहीं होगी।
जी। जी। जी।
मैं अपने से उसको स्वयं काम करूंगा और जो भी गरीब लोग हैं जिसको हक मिलना चाहिए वो हक हम दिलवा दिलवाऊंगा। कहीं किसी को जगह यहाँ दलालों की नहीं रहेगी। मैं पहले भी वादा कर चुका हूँ, अभी भी वादा कर रहा हूँ।
चलिए, ये थे हमारे साथ मुखिया पति कलीम जी, और इस बार इनको जनता ने चुनकर सदन में भेजने का काम किया है। और अब तो ये आने वाले वक्त में पता चलेगा कि पंचायत में कैसे विकास का काम करेंगे। लेकिन इनका दावा है कि पंचायत में जो लूट खसोट हुआ है वो ऐसा कुछ नहीं होगा इसके बाद। और इनका ये भी कहना है कि एम्बुलेंस लाएंगे पंचायत में। अब तो ये आने वाले वक्त में पता चलेगा कब तक पंचायत में एम्बुलेंस आएगा और कब तक हॉस्पिटल बनेगा, क्योंकि ये भी इनका दावा था पहले कि हॉस्पिटल भी बनवाएंगे पंचायत में। तो ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, उसका हम न्यूज़ भी आपको दिखाएंगे।
कि आने वाले वक्त में इस पंचायत में एम्बुलेंस आया और हॉस्पिटल बना। तो मैं ATN LIVE के लिए समीर हाशमी, मेरा कैमरा पर्सन आमिर के साथ उसरी खुर्द, जिला सीवान।